Hello Dosto, आज मैं एक्सप्लेन करूंगी episode three of My Girlfriend is an Alien और बाकी पिछले एपिसोड्स की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं एपिसोड थ्री। शाओशी के कहने पर फैंग लैंग उसे हॉस्पिटल लेकर नहीं जाता और उसे पूरी रात हक करके बैठा रहता है और वहीं सो जाता है। मिस चाई जब शाओशी के रूम में जाती हैं तो वो ये देखकर शॉक होती हैं कि फैंग लैंग शाओशी हक कर कर सो रहे हैं और वो उनके फ़ोटोज़ लेकर वहाँ से चली जाती हैं। सुबह फैंग लैंग शाओशी से पूछता है कि उसकी हालत ऐसी कैसे हुई, तो वो कहती है कि वो कोल्ड स्टोरेज से कुछ लेने गई थी, इसलिए उसे बहुत ठंड लगने लगी। फैंग लैंग शाओशी से फैंगली से मिलने की मना करता है और वहाँ से चला जाता है। मिस चाई शाओशी को उसकी और फैंगलैंग की फ़ोटो दिखाती हैं जिसमें वो दोनों एक दूसरे को हक करके सो रहे होते हैं। शाओशी वो फ़ोटो देखकर सोचने लगती है कि फैंगलैंग ने उसे बिना सेफ्टी स्किन के छुआ, फिर भी उसे कुछ क्यों नहीं हुआ। फिर वो मिस चाई से फ़ोन लेती है और फ़ोटोज़ डिलीट कर देती है। इससे मिस चाई गुस्सा होती हैं। फैंगलैंग फैंगली को कहता है कि वो अपनी पेंटिंग्स पर फोकस करे और शाओशी से दूर रहे। तो फैंगली उससे पूछता है कि वो उसे क्यों रोक रहा है जबकि उसकी कितनी सारी गर्लफ्रेंड्स रह चुकी हैं। फिर फैंगलैंग उसे पकड़कर घर ले जाने लगता है। शाओशी फैंगलैंग से मिलने कंपनी में आती है। वहाँ उसे फैंगली भी मिलता है। शाओशी फैंगलैंग को हक करती है ये जानने के लिए कि वो उसके प्लानिट का है या नहीं। तो इस मौके का फ़ायदा उठाकर फैंगली वहाँ से भाग जाता है। शाओशी फैंगलैंग के सामने अपनी पावर्स यूज़ करने की कोशिश करती है पर कर नहीं पाती। तो वो समझ जाती है कि फैंगलैंग के सामने वो अपनी पावर्स यूज़ नहीं कर सकती क्योंकि उस पर उसका कोई असर नहीं होगा। शाओशी फैंगलैंग से पूछती है कि तुम्हें नहीं लगता कि हम दोनों सेम हैं? शाओशी कहती है या तो वो उसी के प्लानिट का है या फिर उसके पास उसका कम्युनिकेटर डिवाइस है, इसलिए ये सब हो रहा है। फैंगलैंग को शाओशी की बातें पूरी तरह नॉनसेंस लगती हैं। वो उसे कहता है कि वो अगर दूसरे प्लानिट से है तो वो वापस चली जाए क्योंकि अर्थ पर उसका कोई भी welcome नहीं करेगा। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। फैंगलैंग को अपनी फाइल में रेस्टोरेंट का कॉन्टैक्ट के पेपर मिलते हैं तो वो शाओशी को अपनी कंपनी की ब्लैक लिस्ट में डाल देता है जिससे वो अंदर भी ना आ पाए। शाओशी फैंगली से मिलने जाती है तो फैंगली उसकी पेंटिंग बनाता है। फैंगलैंग जियांग शू से मिलने जाता है और उससे पूछता है कि वो चुपचाप फैंगली की हेल्प क्यों कर रही है। वो कहती है कि वो बस चाइनीज आर्टिस्ट को प्रमोट करना चाहती है और फैंगली बहुत अच्छा आर्टिस्ट है, इसलिए। फैंगलैंग को जियांग जानी पहचानी लगती है, इसलिए वो उससे पूछता है कि क्या वो उसे जानता है, तो वो मना कर देती है। इधर फैंगली अपनी मॉम से कहता है कि वो उसका क्रेडिट कार्ड एक्टिव करवा दें, तो उसकी मॉम कहती हैं कि अगर तुम कंपनी हैंडल करने के लिए हाँ बोल दोगे तो वो उसका क्रेडिट कार्ड एक्टिव करवा देंगी।
फैंगली बोलता है कि ये उसका और फैंगलैंग का पर्सनल मैटर है, इसलिए आप हमारे बीच में ना आए। फैंगली वहाँ से चला जाता है पर उसका वॉलेट वहीं गिर जाता है। तो उसकी मॉम उसे उठाती हैं और उसमें जियांग और फैंगली की फ़ोटो देखती हैं। फिर वो अपने भाई को कॉल करके कहती हैं कि वो जियांग से मिलना चाहती हैं, इसलिए वो उनकी मीटिंग अरेंज करवाए। फैंगलैंग शाओशी की पेंटिंग फैंगली के पास देखकर शाओशी को फ़ूड डिलीवरी का ऑर्डर देता है और उसे कंपनी में आने की भी कहता है। शाओशी फ़ूड डिलीवरी करने जा रही होती है, तभी वो एक गड्ढे में गिर जाती है। फैंगलैंग उसे वहाँ बचाने आ जाता है और उसे उस हालत में देखकर मॉल में क्लॉथ्स चेंज करवाने ले जाता है। पर श्याओशी अपना ऑर्डर टाइम पर पहुँचाने के लिए वहाँ से भागने की कोशिश करती है, जिससे वो टाइम फ्रीज कर देती है। फैंगलैंग ये सब देखता है। फैंगलैंग श्याओशी से पूछता है कि वो ये सब जो देख रहा है वो सच है या उसका इल्यूजन है। श्याओशी उसे चकमा देकर वहाँ से भाग जाती है और वापस चेंजिंग रूम में आ जाती है। फैंगलैंग उसे वहाँ देखकर बहुत सरप्राइज़ होता है और उसे लगता है कि वो सब इल्यूजन था। तो वो अपनी गलती सुधारने के लिए उसे कार्ड गिफ्ट करता है और ये सब बातें फैंगलैंग अपने डॉक्टर फ्रेंड को बताता है। तो वो कहता है कि ये सब उसकी बीमारी की वजह से हो रहा है और कुछ भी नहीं है। फैंगलैंग उसे ये भी बताता है कि जियांग उसे जानी पहचानी लगती है, पर उसे उसके बारे में कुछ याद नहीं है। तो डॉक्टर कहता है कि हो सकता है कि तुम जियांग से पहले कभी मिले हो, पर तुम्हें याद ना हो। और कहता है कि जियांग तुम्हारी रियलिटी है और श्याओशी इल्यूजन, इसलिए तुम्हें डिसाइड करना होगा कि तुम रियलिटी में जीना चाहते हो या इल्यूजन में। श्याओशी को लगता है कि फैंग लैंग उतना बुरा भी नहीं है, क्योंकि उसने रेस्टोरेंट के साथ कांटेक्ट कर लिया और श्याओशी को कार्ड भी दे दिया डिलीवरी के लिए। मिस चाय उससे कहती है कि फैंग लैंग शायद तुम्हें लाइक करता है और तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहता है, इसलिए उसने उसे कार्ड दिया। श्याओशी जब डिलीवरी के लिए जाती है तो वो फैंगलैंग से कहती है कि वो उसे लाइक ना करे और उसका पीछा करना छोड़ दे, क्योंकि वो किसी और को लाइक करती है। फैंगलैंग उस टाइम ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस में होता है तो वो ये सुनकर सरप्राइज़ होता है। फैंगलैंग उससे कहता है कि वो उसे लाइक नहीं करता, इसलिए वो उससे दूर रहे। शाओशी ये सुनकर खुश हो जाती है और कहती है वो भी उसे लाइक नहीं करती, तो अच्छा होगा कि वो दोनों एक दूसरे से दूर रहें। और श्याओशी को लगता है कि ये उसकी कंपनी में लास्ट डिलीवरी है, तो उसे अपने सामने लंच करने को कहती है, पर वो नहीं करता। तो श्याओशी उसे खुद ही अपने हाथों से खिला देती है, ये सोचकर कि अब हम दोनों नहीं मिलेंगे। और यही एपिसोड थ्री एंड होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आप आने वाले ड्रामास की वीडियोस के नोटिफिकेशन मिस ना करें।